Hello everyone, my name is Raman and welcome to CA Raman Luthra Classes. तो nabfid जो कि एक ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, National Bank for Financing Infra and Development, इन्होंने अलग-अलग स्ट्रीम पे रिक्रूटमेंट निकाली थी, जिसका रिजल्ट कल थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को डिक्लेयर हो गया है। तो आप सभी जाके अपनी क्या कहते हैं ईमेल आईडी को चेक करेंगे, कहीं आपसे वो मेल मिस ना हो गया हो। अच्छा, जनरली जो इन टाइप का एग्जामिनेशन होता है, इसके रिजल्ट्स को डिक्लेयर करा जाता है एक वेबसाइट के ऊपर डॉक्यूमेंट को अपलोड करके, जहाँ पे रोल नंबर वगैरह दिए होते हैं। उससे एक फायदा ये होता है कि एक सर्टेनिटी मिल जाती है कि एक वैकेंसी के ऊपर कितने स्टूडेंट्स को शॉर्टलिस्ट करा गया इंटरव्यू के लिए। अगर इसकी बात करें तो हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन तो नहीं है कि एक सीट के ऊपर कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया, बट अनऑफिशियली जितना समझ में आ रहा है तो जो रेशियो निकल कर आ रही है वो है वन इस टू फाइव की। अगर लेंडिंग ऑपरेशन प्रोफाइल की बात करें तो 15 वैकेंसीज है, 15 सीट्स हैं, तो लगता है कि इसके लिए 75 स्टूडेंट्स को शॉर्टलिस्ट करा गया इंटरव्यू के लिए। तो जो आपका अभी कंपटीशन है इंटरव्यू के रिस्पेक्ट में वो भी काफी टफ होने वाला है, ठीक है ना। चलो जी, आगे बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस की। आपका रिटन एग्जामिनेशन हो चुका है जो 100 मार्क्स का था, और अब आपका जो इंटरव्यू होने वाला है वो भी 100 मार्क्स का होने वाला है। अब जो फाइनल सिलेक्शन, फाइनल स्कोर निकाला जाएगा उसमें वेटेज दी जाएगी आपके रिटन एग्जामिनेशन को 70% की, ठीक है जी। अब ये तो हो गया। अब आई बात इंटरव्यू की। इंटरव्यू को दिया जाएगा 30%, 30 मार्क्स, जो कहीं से भी कम नहीं है। ये 30 मार्क्स क्या कहते हैं बहुत ही डिफरेंस बनाएंगे, जो मतलब, अ, कैंडिडेट काफी अच्छा परफॉर्म करेंगे इंटरव्यू के अंदर, उनके अच्छे चांस है सिलेक्शन के। तो अभी आपको काफी कम टाइम दिया गया, अप्रोक्सीमेटली 9-10 डेज मिले आपको, अ, इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करने के लिए। तो इसको प्रिपेयर कैसे अच्छे तरीके से करा जाए, तो सबसे पहले तो आप इंटरव्यू के रिस्पेक्ट में जो भी आप प्रोफाइल पे अपीयर करें एग्जामिनेशन के लिए, उसकी जॉब प्रोफाइल और डिजायर्ड स्किल लिखे हुए हैं नोटिफिकेशन के अंदर, तो आप वो जाके वापस पढ़ेंगे। जो भी आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या फिर वर्क एक्सपीरियंस है उसको आप रिलेट करने की कोशिश करेंगे उस जॉब प्रोफाइल या डिजायर्ड स्किल से। अगर आप उसी जॉब प्रोफाइल में ऑलरेडी काम कर रहे हैं तो, तो बहुत ही बढ़िया, तब आप अपने, अपने जो क्लाइंट्स हैं, जो भी आपने काम वगैरह किए हैं उसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे और वो इंटरव्यू में आपको ऑब्वियसली पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपना रिज्यूमे अच्छे से बनाएंगे, खुद के लिए बनाएंगे। अगर आपको एक पर्सनल इंफॉर्मेशन क्वेश्चन मांगा जाता है, भेजा जाता है वहां से भरने के लिए, फिर भी आप अपने एक रिज्यूमे अपने लिए बनाएंगे जिसको आप अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि हाँ यार मेरे को, मैंने ये ये पढ़ाई कर रखी है, इसके रिस्पेक्ट में कहाँ कहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। इस रिज्यूमे को आपको लिंक करना है जॉब प्रोफाइल डिजायर्ड स्किल से, चाहे आपकी एजुकेशन हो, चाहे आप एकदम ही नए स्टूडेंट हो, फ्रेशर हो, तो आपको एजुकेशन से बताना है, हाँ जी देखो मुझे रेलिवेंट एजुकेशन है, जॉब प्रोफाइल और डिजायर्ड स्किल के रिस्पेक्ट में मेरे पास अभी थ्योरेटिकल नॉलेज है जिसको मैं क्या कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन में जाके सीख लूंगा, ठीक है ना। और अगर आप क्या कहते हैं अभी कहीं पे काम कर रहे हैं तो करंट जॉब प्रोफाइल जो आपकी प्रीवियस एम्प्लॉयर्स हैं उनके बारे में आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। इसके बाद आप पढ़ेंगे nabfid के बारे में। NABFID रिलेटिवली एक न्यू ऑर्गेनाइजेशन है, जो भी बजट स्पीच में इसको बनाया गया वो बजट स्पीच को पढ़ेंगे। फिर इसकी एनुअल रिपोर्ट में काफी अच्छी इंफॉर्मेशन है, एनुअल रिपोर्ट को डाउनलोड करेंगे, उसको डिटेल में पढ़ेंगे, ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस क्या है वगैरह। अब NABFID इंफ्रास्ट्रक्चर के सेक्टर में लेंडिंग और डेवलपमेंट का काम कर रही है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो भी गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं, चाहे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी, ग्रीन प्रोजेक्ट्स हो गए, जो भी इनिशिएटिव है, पीएम गति शक्ति योजना आ गई, तो सारी की सारी इंफ्रास्ट्रक्चर की जो भी इनिशिएटिव्स हैं उनके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। ये चार बातें सबके लिए अप्लाई करते हैं, चाहे आप किसी भी प्रोफाइल के लिए इंटरव्यू के लिए अपीयर कर रहे हो। आपका रिज्यूमे एकदम परफेक्ट होना चाहिए। रिज्यूमे परफेक्ट तब होता है जब आपको उसके अंदर जो लिखा हुआ है उसके ऊपर आप क्वेश्चन को आंसर कर सको, ठीक है ना, चाहे आपकी एजुकेशन हो, चाहे आपका वर्क प्रोफाइल हो। फिर आपका क्या कहते हैं, जो भी जॉब प्रोफाइल है उसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, क्या रोल है, क्या काम करते हो, डिटेल में समझाना है। फिर NABFID और इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सबके लिए क्या कहते हैं सेम हो गया, जिस भी प्रोफाइल के लिए आप अपीयर कर लो इंटरव्यू के लिए। अब आती है लेंडिंग ऑपरेशंस की बात, जिसके लिए मैंने प्रिपेयर करवाया था कुछ स्टूडेंट्स को। अब इस रिस्पेक्ट में देखो, क्रेडिट अप्रेजल तो आपको समझ में आना चाहिए। लेंडिंग ऑपरेशंस के अंदर आपके पास रीफाइनेंसिंग के लिए प्रोजेक्ट्स आएंगे, बैंक्स अप्रोच करेंगे, तो वहां पे अप्रेजल करना होता है। अब अप्रेजल करने के बारे में आप काफी सारी बातें पढ़ चुके हैं जब आपने एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर किया। जो नई बात होने वाली है, क्योंकि इसका एग्जामिनेशन काफी ज्यादा क्या कहते हैं इंक्लाइंड था प्रोजेक्ट फाइनेंस की तरफ, तो अभी के टाइम पे आपको जो एक टेक्निकल पार्ट को कवर करना चाहिए वो है प्रोजेक्ट फाइनेंस। इसके बारे में ऑनलाइन जितनी भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, चाहे rbi की वेबसाइट हो, चाहे Indian Institute of Bank and Finance की वेबसाइट हो, वहां पे जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है प्रोजेक्ट फाइनेंस के ऊपर, इंफ्रास्ट्रक्चर लेंडिंग के ऊपर, वो आप गैदर करेंगे। तो अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरी क्या कहते हैं एप्लीकेशन पे जाके इसके मॉक इंटरव्यू के कोर्स के अंदर भी एनरोल कर सकते हैं। वो फ्री कोर्स है। जनरली देखो उसमें जो प्रायोरिटी दी जाएगी वो ऑब्वियसली जो पहले के एनरोल स्टूडेंट्स हैं उन्हीं को दी जाएगी, बट अगर बैंडविड्थ रहेगी तो आपका भी इंटरव्यू कंडक्ट करा लेंगे, क्या कहते हैं जो एनरोल स्टूडेंट नहीं है उनका भी, ठीक है ना। आपको कोई डाउट आता है तो एप्लीकेशन पे जाके डाउनलोड करके आप मुझसे चैट सेक्शन में बात कर सकते हैं। सारे के सारे लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलो जी, इस सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। Okay, tata, bye bye.